सभी दर्शकों को नमस्कार। आज हम आपकी पुस्तक भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास की शुरुआत करने जा रहे हैं। जैसे ही यह पुस्तक आपने देखी होगी या अपने हाथ में ली होगी तो आपके मन में उत्सुकता हुई होगी कि इस पुस्तक में हम क्या-क्या पढ़ेंगे, क्या-क्या नया जानेंगे, इसको पढ़ने की ज़रूरत क्यों है। आज हम सबसे पहले आपको यही बताने जा रहे हैं कि आप भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास पुस्तक क्यों पढ़ रहे हैं, इसमें आप क्या-क्या नया जानेंगे, क्या-क्या समझेंगे। इस पुस्तक में आप जानेंगे कि भारत आज किस जगह पर है, यानी भारत में ऊर्जा, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, निर्धनता, आधारिक संरचना, ग्रामीण विकास, बैंकिंग व्यवस्था आदि की स्थिति क्या है। यानी आप भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषताओं को समझेंगे। इसी पुस्तक में आप यह भी जानेंगे कि भारत ने सभी क्षेत्रों में विकास के लिए कौन-कौन सी नीतियाँ अपनाई हैं। यानी हम आज जहाँ खड़े हैं उस स्थिति तक हम कैसे पहुँचे हैं, इस बात को भी आप समझेंगे। भारत की आज की स्थिति को समझने के लिए यह जानना बहुत ज़रूरी है कि जब भारत आज़ाद हुआ तब भारत कैसा था। जब आप यह जान लेंगे, समझ लेंगे कि भारतीय अर्थव्यवस्था आज़ादी के समय कैसी थी, तो आपके लिए यह समझना बहुत ही आसान हो जाएगा कि इसके विकास के लिए भारत ने कौन-कौन सी नीतियाँ अपनाई और हम आज यहाँ तक कैसे पहुँचे। आपकी इस पुस्तक की पहली इकाई है विकास नीतियाँ और अनुभव उन्नीस सौ सैंतालीस से 1990। इस इकाई के दो अध्याय हैं। इन अध्यायों के द्वारा हम आज़ादी से लेकर अगले चार दशकों तक भारत के द्वारा चुने गए पथ का अवलोकन करेंगे। इस पुस्तक का पहला अध्याय है स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था।
आज हम इस अध्याय की शुरुआत करने जा रहे हैं। इस अध्याय में आप जानेंगे कि जब भारत आज़ाद हुआ तो आर्थिक विकास की दर कितनी थी, कृषि क्षेत्र कैसा था, औद्योगिक क्षेत्र कितना अविकसित था, विदेशी व्यापार और संरचना और दिशा क्या थी, जनांकिकीय परिस्थितियाँ कैसी थी, व्यावसायिक संरचना क्या थी और आधारिक संरचना की स्थिति क्या थी। आप सभी से एक निवेदन है, आप अपने दादा दादी से, नाना नानी से और अन्य बुजुर्गों से बात कीजिए। उनसे पूछिए कि जब भारत आज़ाद हुआ तो यह कैसा था, या जब वे छोटे थे तो उस समय की स्थिति कैसी थी, पढ़ाई कैसी थी, कृषि कैसी थी, उद्योग कैसे थे, सड़कें कैसी थी, रेलवे थी तो कहाँ तक थी। जब आप उनसे बात करेंगे ना तो वो आपको बहुत सारे उदाहरण भी बताएंगे और आपके लिए यह अध्याय समझना बहुत ही आसान हो जाएगा और उनको भी अच्छा लगेगा। चलिए अब हम एक एक करके इस अध्याय के सभी कॉन्सेप्ट्स समझाते हैं। आइए अब हम सबसे पहले जानते हैं कि आज़ादी के समय भारत की आर्थिक विकास की स्थिति क्या थी। औपनिवेशिक शासन के अंतर्गत निम्न स्तरीय आर्थिक विकास। हम देश के आर्थिक विकास का अनुमान राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय की समृद्धि दर से लगाते हैं, यानी राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय किस दर से बढ़ रही हैं। अंग्रेजी शासनकाल से पहले भारत की अपनी एक स्वतंत्र अर्थव्यवस्था थी। तब लोगों की आजीविका और सरकार की आय का मुख्य साधन कृषि ही था, लेकिन इसके साथ-साथ कई विनिर्माण गतिविधियां भी हो रही थी, जैसे सूती और रेशमी वस्त्र बनाना, धातुओं की वस्तुएं बनाना, बहुमूल्य मणिरत्न, शिल्पकला आदि।
इन सब के लिए विश्व के बाजारों में भारत की अपनी एक अलग पहचान थी। भारत इस बात के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध था कि यहाँ की जो भी वस्तुएँ बनाई जाती हैं, उनमें अच्छी गुणवत्ता की सामग्री का प्रयोग किया जाता है। और इसके साथ-साथ भारत अपनी उच्च स्तर की कलात्मकता के लिए भी विश्व भर में जाना जाता था। उस समय के बंगाल के सूती वस्त्र का उदाहरण आपकी पुस्तक के बॉक्स में भी दिया गया है। बंगाल का सूती उद्योग। मलमल एक विशेष प्रकार का सूती कपड़ा है। इसका मूल निर्माण क्षेत्र बंगाल, विशेषकर ढाका के आसपास का क्षेत्र रहा है। यह नगर अब बांग्लादेश की राजधानी है। ढाका के मलमल ने उत्कृष्ट कोटि के सूती वस्त्र के रूप में विश्व भर में बहुत ख्याति अर्जित की थी। यह बहुत ही महीन कपड़ा होता था। विदेशी यात्री इसे शाही मलमल या मलमल खास भी कहते थे। इसका आशय यही था कि वे इस कपड़े को शाही परिवारों के उपयोग के योग्य मानते थे। अंग्रेजी शासकों ने जो भी आर्थिक नीतियाँ बनाई, उनमें उनका उद्देश्य भारत का आर्थिक विकास करना नहीं था, बल्कि उनका मुख्य उद्देश्य तो अपने मूल देश के आर्थिक हितों का संरक्षण करना था, संवर्धन करना था। इन नीतियों ने भारत की अर्थव्यवस्था के स्वरूप को ही बदल डाला। भारत इंग्लैंड को कच्चे माल का बेचने वाला और उनसे तैयार माल को खरीदने वाला बन गया। यानी भारत इंग्लैंड को कच्चे माल का निर्यातक और वहाँ से तैयार माल का आयातक बनकर रह गया। औपनिवेशिक शासकों ने कभी भी भारत की राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय का आकलन करने का कोई भी प्रयास नहीं किया। कुछ लोगों ने निजी स्तर पर आकलन किए, आंकड़े इकट्ठे किए, लेकिन उनके अनुमानों में बहुत सी विसंगतियाँ थीं, आपसी मतभेद भी रहे। इन आकलनकर्ताओं में Dadabhai Naoroji, William Ducie, Findlay Shirras, doctor V K R V Rao और आर सी देसाई प्रमुख रहे हैं।
औपनिवेशिक शासनकाल के दौरान डॉक्टर राव द्वारा लगाए गए अनुमान बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं। फिर भी सभी अध्ययनकर्ता इस बात से सहमत रहे कि 20वीं शताब्दी के पूर्व में भारत की राष्ट्रीय आय की समृद्धि दर दो प्रतिशत से भी कम ही रही और प्रति व्यक्ति उत्पाद वृद्धि दर तो मात्र आधा प्रतिशत ही रह गई। आइए अब हम कृषि क्षेत्र के बारे में जानते हैं। ब्रिटिश शासन के अंतर्गत भारत मूलतः एक कृषि अर्थव्यवस्था ही बना रहा। उस समय देश की लगभग पिचासी प्रतिशत जनसंख्या जो गाँव में बसी थी, प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से कृषि के माध्यम से ही अपनी रोजी रोटी कमा रही थी। आपकी पुस्तक के बॉक्स में इसी बात को बहुत अच्छे शब्दों में लिखा भी है। इस बॉक्स में ब्रिटिश शासकों के भारत आने से पहले का चित्रण दिया गया है। सत्रहवीं शताब्दी में भारत में आए फ्रांसीसी यात्री बर्नियर ने उस समय के बंगाल का जो वर्णन किया है, उसे बताया गया है। अपने दो बार के भ्रमण के दौरान बंगाल के विषय में संग्रहित जानकारी के आधार पर मैं कह सकता हूँ कि यह क्षेत्र मिश्र देश से कहीं अधिक समृद्ध है। यहाँ से सूती रेशमी वस्त्र, चावल, शक्कर, मक्खन आदि का प्रचुर मात्रा में निर्यात होता है। यहाँ अपने आंतरिक उपभोग के लिए भी गेहूँ, सब्जियाँ, अनाज, मुर्गे मुर्गियाँ, बतख आदि का भरपूर उत्पादन होता है। यहाँ सूअरों के बड़े-बड़े झुंड और भेड़ बकरियों के विशाल झुंड भी विद्यमान हैं। इस क्षेत्र में हर प्रकार की मछलियाँ प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हैं। राजमहल से लेकर समुद्र तक अतीत में परिवहन और सिंचाई के लिए गंगा नदी से बहुत यत्न और श्रमपूर्वक काट कर बनाई गई नहरों का जाल सा बिछा हुआ है।
औपनिवेशिक शासन के समय में एक बहुत बड़ी जनसंख्या का मुख्य व्यवसाय होने के बावजूद कृषि क्षेत्र में गतिहीन विकास की प्रक्रिया चलती ही रही। कुछ जगह पर तो इसमें गिरावट भी अनुभव की गई। हालाँकि कुल कृषि क्षेत्र में वृद्धि हुई, यानी कि जितने क्षेत्र में हम कृषि कर रहे थे वो बढ़ा, कुल कृषि उत्पादन भी बढ़ा, किंतु कृषि उत्पादकता में कमी आती रही। कृषि क्षेत्र की गतिहीनता का मुख्य कारण औपनिवेशिक शासन द्वारा लागू की गई भू व्यवस्था प्रणालियों को ही माना जा सकता है। कृषि कार्यों से होने वाले समस्त लाभ को जमींदार ही ले लेते थे। किसानों के पास कुछ नहीं बच पाता था। इतना ही नहीं, अधिकतर जमींदारों ने कृषि क्षेत्र की दशा को सुधारने के लिए कुछ नहीं किया। न ही अंग्रेजी शासकों ने इस तरफ कोई ध्यान दिया। जमींदारों की रुचि तो किसानों से अधिक से अधिक लगान इकट्ठा करने तक ही सीमित रहती थी। उन्होंने कभी भी किसानों की आर्थिक दशा को सुधारने का प्रयास नहीं किया। इन्हीं कारणों से किसानों को नितांत दुर्दशा को झेलने के लिए बाध्य होना पड़ा। उस समय की राजस्व व्यवस्था की शर्तें भी जमींदारों के इस व्यवहार का एक अन्य कारण थी। जो राजस्व जमा करना होता था, उसकी राशि पहले से निश्चित होती थी और उसको सरकार के कोष में जमा करवाने की तिथियाँ भी पहले से ही निर्धारित कर दी जाती थी। समय पर अगर कोई जमींदार यह रकम जमा नहीं करवाता था तो जमींदारों से उनके अधिकार छीन लिए जाते थे। कृषि परंपरागत तरीके से की जाती थी। हल बैल का प्रयोग होता था। श्रमिकों द्वारा पूरा पूरा दिन खेत में काम किया जाता था। श्रमिक पूरा पूरा दिन खेत में काम में लगे रहते थे। मशीनों का कोई प्रयोग नहीं था। इसके अलावा उस समय कृषि क्षेत्र में सिंचाई सुविधाओं का बहुत अभाव था। उर्वरकों का प्रयोग भी नहीं के बराबर हो रहा था। इन्हीं कारणों से भी कृषि उत्पादकता का स्तर बहुत कम था।
देश के कुछ क्षेत्रों में कृषि के व्यवसायीकरण के कारण नकदी फसलों की उच्च उत्पादकता के प्रमाण भी मिलते हैं, लेकिन इस उच्च उत्पादकता के लाभ भारतीय किसानों को नहीं मिल पाए थे, क्योंकि उन्हें तो खाद्यान्न की खेती के स्थान पर नकदी फसलों का उत्पादन करना पड़ता था। इस नकदी फसल का प्रयोग इंग्लैंड के कारखानों में होता था। सिंचाई सुविधाओं में कुछ सुधार तो किए गए, लेकिन भारत बाढ़ नियंत्रण और भूमि की उपजाऊ शक्ति के मामले में पिछड़ा ही रहा। भूमिहीन किसान और छोटे किसानों के पास कृषि क्षेत्र के लिए न ही संसाधन थे, न तकनीक थी और न कोई प्रेरणा। आइए अब हम औद्योगिक क्षेत्र के बारे में जानते हैं। औद्योगिक क्षेत्र। आइए अब हम जानते हैं कि औपनिवेशिक शासन से पहले भारत में उद्योगों की स्थिति क्या थी। औपनिवेशिक शासकों ने इसमें क्या-क्या परिवर्तन कर डाले और जब भारत आज़ाद हुआ तब भारत में उद्योगों की स्थिति क्या थी। जब भारत आज़ाद हुआ तो भारत में कौन-कौन से उद्योग थे। कृषि की ही तरह भारत एक सुदृढ़ औद्योगिक आधार का विकास नहीं कर पाया। भारत की शिल्प कलाएँ जो पूरे विश्व में प्रसिद्ध थी, उनका पतन हो रहा था। इसकी जगह पर किसी आधुनिक औद्योगिक आधार की रचना भी नहीं होने दी गई। भारत के इस विऔद्योगिकरण के पीछे विदेशी शासकों का दोहरा उद्देश्य था। उस समय इंग्लैंड में आधुनिक उद्योगों का विकास हो रहा था। अंग्रेजी शासक उन उद्योगों के लिए कच्चा माल भारत से लेना चाहते थे, यानी वे भारत को कच्चे माल का निर्यातक बनाना चाहते थे। दूसरा, इन उद्योगों से जो उत्पादन होगा उसे भारत में बेचना चाहते थे, यानी भारत को उनके उद्योगों में उत्पादन हुई वस्तुओं का आयातक बनाना चाहते थे। अब भारत इंग्लैंड को कच्चा माल दे रहा था और वहाँ से बनी वस्तुओं को खरीद रहा था।
भारतीय शिल्पकारों का पतन हुआ। इसके कारण बेरोजगारी फैल रही थी। हालाँकि 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारत में कुछ आधुनिक उद्योगों की स्थापना होने लगी, किंतु उनकी उन्नति बहुत धीमी थी। पहले जूट उद्योग की स्थापना 1855 में कलकत्ता, जिसका अब नाम कोलकाता है, में की गई। पहला लौह अयस्क गलाने वाला संयंत्र 1872 में पश्चिमी बंगाल में, पश्चिम बंगाल में स्थापित किया गया। शुरू में यह विकास केवल सूती वस्त्र और पटसन उद्योगों को आरंभ करने तक ही सीमित था। सूती कपड़ा मिलें अधिकतर भारतीय उद्यमों द्वारा लगाई गई थी। ये देश के पश्चिमी क्षेत्रों, आज के महाराष्ट्र और गुजरात हैं, में लगाई गई थी। पटसन उद्योग की स्थापना का श्रेय विदेशियों को दिया जा सकता है। यह उद्योग केवल बंगाल प्रांत तक ही सीमित रहा। बीसवीं शताब्दी के शुरू के वर्षों में लोहा और इस्पात उद्योग का विकास शुरू हुआ। Tata iron steel company TISCO की स्थापना 1907 में हुई। दूसरे विश्व युद्ध के बाद चीनी, सीमेंट, कागज़ आदि के कुछ कारखाने भी स्थापित हुए, किंतु भारत में भावी औद्योगिकरण को प्रोत्साहित करने के लिए पूंजीगत उद्योगों का अभाव ही बना रहा। अब आपके मन में यह आ रहा होगा कि पूंजीगत उद्योग क्या होते हैं। पूंजीगत उद्योग वे उद्योग होते हैं जो मशीनों और कलपुर्जों का निर्माण करते हैं। यहाँ वहाँ कुछ कारखानों की स्थापना से देश की पारंपरिक शिल्पकला के पतन की भरपाई नहीं हो पाई। नए औद्योगिक क्षेत्र की समृद्धि दर बहुत ही कम थी। सकल घरेलू उत्पाद में औद्योगिक क्षेत्र योगदान बहुत कम ही रहा। इस नए उत्पादन क्षेत्र की एक महत्व अन्य महत्वपूर्ण कमी यह थी कि इसमें सार्वजनिक क्षेत्र की भूमिका बहुत ही कम थी।
आइए अब हम विदेशी व्यापार के बारे में जानते हैं। प्राचीन समय से भारत एक महत्वपूर्ण व्यापारिक देश रहा है, किंतु औपनिवेशिक शासकों ने जो भी नीतियाँ अपनाई, चाहे वह वस्तुओं के उत्पादन से संबंधित हो, चाहे व्यापार से संबंधित हो या सीमा शुल्क से संबंधित हो, ये नीतियाँ प्रतिबंधात्मक थी। उनकी इन नीतियों का भारत के विदेशी व्यापार की संरचना, स्वरूप और आकार पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। परिणाम स्वरूप भारत कच्चे उत्पाद जैसे रेशम, कपास, ऊन, चीनी, नील और पटसन आदि का निर्यातक होकर रह गया। साथ ही यह सूती, रेशमी, ऊनी वस्त्रों जैसी अंतिम उपभोक्ता वस्तुओं और इंग्लैंड के कारखानों में बनी हल्की मशीनों आदि का आयातक भी हो गया। यानी इंग्लैंड ने भारत के आयात निर्यात व्यापार पर अपना एकाधिकार जमाए रखा। भारत का आधे से अधिक व्यापार तो केवल इंग्लैंड तक ही सीमित रहा। शेष कुछ व्यापार चीन, श्रीलंका और ईरान से भी होने दिया जाता था। ब्रिटिश विदेशी शासन के अंतर्गत भारतीय आयात निर्यात की सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि भारत का निर्यात अधिशेष का आकार बड़ा था, यानी भारत के कुल निर्यात कुल आयात की अपेक्षा अधिक थे। किंतु इस अधिशेष की भारतीय अर्थव्यवस्था को बहुत भारी लागत चुकानी पड़ी। अब क्योंकि भारत इंग्लैंड के उद्योगों के लिए नकदी फसलें उगा रहा था, इसीलिए भारत के आंतरिक बाजारों में अनाज, कपड़ा और मिट्टी का तेल जैसी अनेक आवश्यक वस्तुएँ मुश्किल से उपलब्ध हो पाती थी। इतना ही नहीं, इस निर्यात अधिशेष का देश में सोने और चांदी के प्रवाह पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ा। वास्तव में इसका प्रयोग तो अंग्रेज़ों द्वारा प्रशासन कार्य पर खर्च करने में किया जाता था, यानी शासन व्यवस्था पर ही खर्च हो जाता था।
अंग्रेज़ी सरकार के युद्धों पर खर्च और सेवाओं के आयात पर खर्च के द्वारा भारत की संपदा का दोहन हुआ। अब हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं, हमने क्या-क्या समझा। आज़ादी के समय भारत में राष्ट्रीय आय की संवृद्धि दर दो प्रतिशत से भी कम थी और प्रति व्यक्ति आय की संवृद्धि दर आधा प्रतिशत थी। कृषि क्षेत्र में उत्पादकता बहुत कम थी, प्रौद्योगिकी का स्तर निम्न था, उर्वरकों का प्रयोग नहीं हो रहा था, सिंचाई सुविधाओं का अभाव था और कृषि क्षेत्र में आर्थिक पिछड़ापन था। भू राजस्व व्यवस्था कठोर थी। भूमिहीन और छोटे किसानों के पास कृषि क्षेत्र के लिए न ही संसाधन थे, न तकनीक थी और न कोई प्रेरणा। औपनिवेशिक शासनकाल में भारत में विऔद्योगिकरण हुआ, भारतीय शिल्पकारों का पतन हुआ। आज़ादी के समय भारत में ही कुछ ही उद्योग थे। उस समय भारत में सूती वस्त्र उद्योग, इस्पात उद्योग, पटसन उद्योग, सीमेंट उद्योग, कागज़ के कारखाने और चीनी मिल आदि थे। भारत का अधिकतर व्यापार इंग्लैंड से ही हो रहा था। भारत कच्चे उत्पाद का निर्यातक और तैयार माल का आयातक भी हो गया था। इसी के साथ आप सभी का शुक्रिया।